Hello guys, welcome back to my channel Krishnaloveart. तो देखिए आज ये हम दो नंबर के laddu gopal जी के लिए ड्रेस का बेस बनाना सीखेंगे। ये देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा एकदम बहुत ही आसान तरीके से आप इस तरीके का बेस बना करके गोपाल जी के लिए तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले गाइस आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं laddu gopal जी के लिए इस तरीके का ड्रेस बनाने के लिए बेस बनाना देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने चोली ले ली है। ये देखिए चोली मैंने पहले से बना रखी है, तो इसका वीडियो भी मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर पहले से अपलोड कर दिया है, तो आप जा कर के चेक कर लीजिए। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। ये देखिए हम साइड से यहाँ पर इसका घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। आर्म होल की साइड से हम यहाँ पर धागा स्टार्ट कर लेते हैं। एक चेन लेकर के धागे को सिक्योर कर लेंगे पहले, ये देखिए इस तरीके से, और एक डबल क्रोशिया के हाइट की तीन चेन बना लेंगे हम यहाँ पर। धागा खींच लेते हैं पहले, एक, दो, तीन। देखिए तीन चेन मैंने ले ली है। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, सेम चेन में फिर से एक बार और डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए फर्स्ट चेन में हमने एक बार बनाया, नेक्स्ट चेन में दो बार, अब इससे नेक्स्ट चेन में हमने एक बार बनाया, अब इससे नेक्स्ट चेन में दो बार बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम अपना राउंड को कंप्लीट करेंगे। पहले एक बार बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में दो बार बनाएंगे, फिर उससे नेक्स्ट चेन में एक बार बनाएंगे। तो एक दो एक दो इस तरीके से करते हुए हम अपने राउंड को इसको कंप्लीट करेंगे। देखिए देखिए राउंड के एंड में मैं आ गई हूँ। यहाँ पर हमने फर्स्ट चेन ली थी जो तीन की चेन बना करके, उसको हम अब यहाँ पर अटैच करेंगे लास्ट चेन में यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर दिया। देखिए इस तरीके से आएगा ये। नेक्स्ट रो में देखिए हम क्या करेंगे, पहले हमने तीन चेन ले ली। तीन चेन लेने के बाद नेक्स्ट चेन में एक क्रोशिया बनाया, फिर एक सेम नीचे वाली चेन में फ्रंट पोस्ट के लिए हमने इस तरीके से किया। फिर साथ में हम एक डबल क्रोशिया करेंगे, फिर उससे नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया करेंगे। अब जो हमने डबल क्रोशिया किया है सेम उसी की साइड की जो नीचे की हमारा चेन है इस तरीके से लेकर के उसको हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। साथ में फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। जिस चेन में हम डबल क्रोशिया बना रहे हैं उसकी उसी की साथ की चेन के नीचे की हम चेन उठा करके फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। ये फ्रंट पोस्ट बनाया। नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया। तो इसी तरीके से मैंने अपना पूरा राउंड को कंप्लीट किया है। ये देखिए लास्ट की जो हमारी दो चेन थी, फर्स्ट चेन की थर्ड चेन में इसको हम डाल करके स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से आएगा। फिर से हम तीन की चेन बनाएंगे। पहले राउंड में हमने फ्रंट पोस्ट जब बनाया था तो दो चेन ली थी, यहाँ पर हम तीन चेन लेंगे। तो देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट चेन में हमने एक बार बनाया, फिर दो बार बनाएंगे, दो बार हो गया। सॉरी नेक्स्ट चेन में बनाएंगे। यहाँ से हम देखिए एक हमने यहाँ बनाया है, इससे नेक्स्ट चेन में बनाएंगे, यहाँ पर डाल करके बराबर वाली चेन में डाल करके एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे, यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो दो के ऊपर हमारे तीन स्टिच हो गए हैं। फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट ही करेंगे, यहाँ पर फ्रंट पोस्ट किया, फिर बराबर की साथ की चेन में ही हम डबल क्रोशिया बना लेंगे, उससे नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन बार हो गया, फिर फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट कर लेंगे। तो इसी तरीके से इस राउंड को भी हम कंप्लीट करेंगे, तीन चेन बना करके एक फ्रंट पोस्ट। तो इसी तरीके से पूरा राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। दो चेन, फिर फ्रंट पोस्ट। तो राउंड को कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से। देखिए राउंड के एंड में हम आ गए। यहाँ पर जो हमने तीन की चेन बनाई थी उसके फर्स्ट चेन में इसको स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर इसको भी अटैच कर दिया है। तो इसी तरीके से अपने राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए तीन चेन बनाएंगे फिर से। देखिए हमने यहाँ पर तीन बनाए थे, तो इसके बाद हम चार स्टिच बनाएंगे नेक्स्ट चेन में करके नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर बराबर वाली चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए चार बार डबल क्रोशिया हो गया। इसके बाद हमारा फ्रंट पोस्ट आता है, तो फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो, नेक्स्ट चेन में तीन, दो बार एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन, फिर से नेक्स्ट चेन में एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, चार। तो अब हम फर्स्ट फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरीके से इस राउंड को भी हम कंप्लीट करेंगे। तो राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। इसी तरीके से आप राउंड को बढ़ा करके कंप्लीट कर लें। तो देखिए मैंने राउंड इस तरीके से ये कंप्लीट कर लिए। तो ये लास्ट स्टिच में हम इसको अटैच कर देंगे स्लिप स्टिच से। देखिए आप कितना भी बड़ा इसका बेस बना करके तैयार कर सकते हैं। एक एक स्टिच हमें यहाँ पर इंक्रीज़ करना होगा और डबल जो फ्रंट पोस्ट हम करते हैं वो फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से बेस बन करके आपका बहुत ही प्यारा सा रेडी हो जाएगा और बहुत ही इजी स्टेप्स के साथ ये देखिए आप बन कर बना करके रेडी कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप कितना भी इसको बढ़ा सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम धागा कट कर देंगे क्योंकि हमें यहाँ पर छोटी ड्रेस के लिए बेस हमने बनाया है, तो यहीं पर हम इसका धागा कट कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से आप बना करके अपने गोपाल जी के लिए तैयार कर लेंगे बेस। तो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching my video.